नमस्कार दोस्तों, UdaanIAS प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Anil Kumar और मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ आधुनिक भारत का इतिहास। तो प्यारे दोस्तों, आधुनिक भारत के इतिहास की अगर हम बात करें तो सबसे पहले मैंने जो आपकी यूरोपियन पावर्स थी उनको बताया एक एक करके, पुर्तगाली, ठीक है, डच, फ्रांसीसी वगैरह इनको पढ़ाया। और ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना में दोस्तों जो दूसरी सबसे बड़ी हर्डल होती है तो आप देखेंगे वो है रीजनल स्टेट। रीजनल स्टेट में मैंने आपको बंगाल को कराया पहले, अभी हम मैसूर को देख रहे हैं। मैसूर राज्य के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो साउथ में था, जो कि अंग्रेज बंगाल के बाद अंग्रेजों के लिए सबसे बड़ी हर्डल के रूप में उभरा था। इनमें दोस्तों चार युद्ध होते हैं, यानी कि जिनको हम आंग्ल मैसूर युद्ध के नाम से जानते हैं। दो के बारे में मैंने आपको पढ़ा दिया है कि पहले में क्या होता है, पहले में हैदर अली लड़ता है और जीत जाता है। हैदर अली की शर्तों पर मद्रास की संधि होती है। उसके बाद आपका दूसरा होता है, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि दूसरे में हैदर अली की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, ठीक है। और फिर क्या होता है आपके आ, उसको लीड करने लगता है टीपू सुल्तान, जो कि हैदर अली का बेटा है। और एक संधि होती है, मैं आप देख सकते हैं मंगलौर की संधि, ठीक है। तो अब हम देखते हैं आज कि यहाँ पर जो तृतीय एंग्लो मैसूर वार हुआ उसके बारे में देखते हैं, ठीक है जी। तो चलिए अगला देख लेते हैं, थर्ड एंग्लो मैसूर वार, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, third third Anglo Mysore war, Anglo Mysore war, Anglo Mysore war, third Anglo Mysore war, ठीक है जी, जो कि आपका 1790 से लेकर बानवे तक चला, यानी कि दो साल ये चलता है, ठीक है जी। होता क्या है, बैकग्राउंड आप देखने का प्रयास करेंगे। मंगलौर की संधि होती है, द ट्रीटी ऑफ मंगलौर। इसके बाद टीपू सुल्तान जो है वो राज्य की स्थिति को मजबूत करने के लिए कई सारे कदम उठाता है, ठीक है। तो आप देखेंगे टर्की के जो राजा है उसने राजनीतिक संबंध स्टेब्लिश करने के लिए राजदूत भेजता है, ठीक है। फ्रांस में भी अपना राजदूत भेजता है, ठीक है। यूरोपीय सेना पर जो अप, यूरोपियन पद्धति पर अपनी सेना का गठन करता है। तो जैसे मैंने बताया मंगलौर की संधि के बाद, क्योंकि टीपू सुल्तान की आप देखेंगे टीपू सुल्तान लीड कर रहे थे हैदर अली की मृत्यु, क्योंकि बयासी में हो गई थी, लेकिन जो द्वितीय आंग्लो मैसूर युद्ध था वो आपके 80 से चौरासी तक चला, यानी कि बयासी के बाद दो साल और चला, और फिर मंगोल ट्रीटी ऑफ मंगलौर हुआ। तो उसके बाद क्या हुआ, टीपू सुल्तान ये समझ गया कि राज्य की स्थिति को मजबूत करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, इसलिए उसने इंटरनेशनल अलायंस बनाने का प्रयत्न किया। दोस्तों आप ध्यान रखना, एक चीज़ है, हैदर अली और बेटा टीपू सुल्तान में दोनों में एक अंतर है, वो क्या है, टीपू सुल्तान आप देखेंगे कि इंटरनेशनल अलायंस बनाने का प्रयास करेगा ब्रिटिश पावर के खिलाफ, और वहीं पर जो हैदर अली है वो लोकल अलायंस बनाने का प्रयास करता है, ठीक है। तो जैसे मैंने बनाया, आप देखेंगे टीपू सुल्तान क्या है, टर्की के जो राजा है वहाँ पर क्या भेज रहा है, अपना राजदूत एम्बेसडर भेज रहा है, फ्रांस के राजा के यहाँ पर एम्बेसडर भेज रहा है, यूरोपीय पद्धति पर सेना का गठन कर रहा है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद आप अगला देखेंगे, हुआ ये शुरुआत आखिर इस आक्रमण की कैसे होती है तृतीय की। तो दोस्तों 1700 आप देखेंगे नवासी में टीपू सुल्तान ने ट्रावनकोर पर अटैक कर दिया। अब देखो ध्यान से, ट्रावनकोर पर अटैक कर दिया टीपू सुल्तान ने, ठीक है। अब टीपू सुल्तान ने एक्चुअली दोस्तों ट्रावनकोर पर अंग्रेजों का अधिकार हुआ करता था। बात ये है क्योंकि शुरुआत क्यों हुई, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, आप इसको मैप को समझने का प्रयास करिए। मैंने ये मैप यहाँ पर दिखाता हूँ आपको। मैं ये कह रहा हूँ कि इस तरफ यहाँ पर ट्रावनकोर है, ठीक है, और यहाँ पर मैंने बताया आपको ये आपका था मैसूर, ठीक है, और इस तरफ आप देख सकते हैं तो यहाँ पर ये चेन्नई हो गया और यहाँ पर ये हैदराबाद हो गया और यहाँ पर ये वसीन था, ठीक है। तो मैंने बोला ये जो ट्रावनकोर है, यहाँ पर जो ट्रावनकोर है, ट्रावनकोर, इस पर अंग्रेजों का अधिकार हुआ करता था और मैसूर ये है, ये मैसूर है, ठीक है जी। तो मैं अब अंग्रेज इसका तो बदला लेंगे ही लेंगे, तो ट्रावनकोर पर अटैक कर दिया टीपू सुल्तान ने, और इसका बदला लेने के लिए ऑब्वियस सी बात है तो यहीं से क्या हो जाता है आपका स्टार्ट होता है थर्ड आंग्ल मैसूर वार। तो थर्ड आंग्ल मैसूर वार किस किस के बीच हो रहा है तो देखेंगे स्टार्ट हो गई इसकी, क्योंकि टीपू सुल्तान ने ट्रावनकोर पर अटैक किया, स्टार्ट हो गया। और इस तरफ तीन गुट लड़ रहे थे, यानी यानी कि इस तरफ तो टीपू सुल्तान अकेला है, इस तरफ कौन कौन है दोस्तों, कार्नवालिस लड़ रहा है, हैदराबाद का निजाम और मराठे। देखो जो निज़ाम जो था हैदराबाद का निज़ाम और मराठे, पहले हैदर अली ने दोस्तों प्रथम आपका जो एंग्लो मैसूर वार हुआ था उसमें अपनी तरफ कर लिया था, जबकि आप देखेंगे तो इस तरफ त्रिगुट बन गया, अब किस तरफ, अंग्रेजों की तरफ, ठीक है, ये होता है। अब ऑब्वियस सी बात है कि इसमें क्या ही रिजल्ट होगा, तो देखेंगे कि त्रावणकोर पर मैंने बताया अंग्रेजों का अधिकार हुआ करता था, इसलिए परिणाम क्या होगा भाई, तो मैसूर जो है वो कमज़ोर, मैसूर की स्थिति कमज़ोर पड़ गई और ब्रिटिश जो है वो मजबूत रहे इसमें। एक्चुअली इसके बाद क्या हुआ, रियली में श्रीरंगपट्टनम की संधि होती है। क्या होती है, श्रीरंगपट्टनम की संधि। तो श्रीरंगपट्टनम की संधि में दोस्तों ऑब्वियस सी बात है कि टीपू सुल्तान का जो पक्ष है वो कहीं ना कहीं कमज़ोर रहा है, तो उसी प्रकार के प्रावधान होंगे। चलिए हम प्रावधान को देखने का प्रयास करते हैं, क्या है प्रावधान, यहाँ पर देखेंगे आप प्रावधान।
प्रोविजंस अगर हम बात करें दोस्तों, टीपू को अपना आधा राज्य, टीपू, टीपू को आधा राज्य अंग्रेजों को, मराठों को और निजामों को देना पड़ा। ठीक है, किस किस को देना पड़ा? तो अंग्रेजों को देना पड़ा क्योंकि तीन, तीन गुट लड़ रहा था, मराठा को देना पड़ा और निजाम को। अब किसको क्या मिला है ये थोड़ा सा देखने का बात है। तो देखेंगे दोस्तों, सबसे पहले अंग्रेजों को मिला है आपका बारह, आप देख सकते हैं बारह महल, ठीक है, मालाबार और डिंडीगुल, ठीक है। तो बारह महल हो गया, एक जगह है, ये मिला है आपका अंग्रेजों को, ठीक है, व्यारा महल कह सकते हैं इसको, ठीक है। और उसके बाद हो गया मालाबार और डिंडीगुल। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्षेत्र हुआ करते थे व्यापारिक दृष्टि से भी और एग्रीकल्चर और किसी भी एक्टिविटीज़ की दृष्टि से ही महत्वपूर्ण आपके सेंटर हुआ करते थे। तो सबसे महत्वपूर्ण जगह तो किसने ले ली है आपका, आप देख सकते हैं अंग्रेजों ने। दूसरा क्या है, मराठों को मिला है तुंगभद्रा नदी के उत्तर का क्षेत्र, यानी कि तुंगभद्रा नदी के जो नॉर्थ का एरिया है वो किसको मिल गया, मराठों को मिल गया। और निजाम को मिला है पेन्नार और कृष्णा नदी के मध्य का क्षेत्र। पेन्नार और कृष्णा नदी के जो मध्य का क्षेत्र है वो मिल गया आपको निजाम को, यानी कि सभी को मिला है। बट प्यारे दोस्त, आप यहाँ पर आप एक चीज़ को देखने का प्रयास करेंगे, इस संधि के संदर्भ में एक स्टेटमेंट आता है और यही क्वेश्चन भी है और इस क्वेश्चन को हम देखने का प्रयास भी करेंगे। क्वेश्चन संधि देखेंगे, लिखा हुआ है, इस संधि के संदर्भ में कार्ल कॉर्नवालिस का स्टेटमेंट था, हमने अपने मित्रों को शक्तिशाली किए बिना, यानी शक्तिशाली बनाए बिना अपने दुश्मनों को क्या कर दिया, पंगु बना दिया। इस संधि के संदर्भ में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कहा था कि हमने अपने मित्र, क्या बोलेंगे, हमने अपने मित्रों को शक्तिशाली बनाए बिना, मित्र कौन है यहाँ पर, मित्र बात कर रहा है एक तो हैदराबाद का निज़ाम और दोस्तों मराठा, तो इनको शक्तिशाली भी नहीं बनने दिया। और अपना जो दुश्मन है, दुश्मन कौन है दोस्तों, मैसूर, यानी कि आपका टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान को पंगु भी बना दिया। तो क्यों कह रहा है, किस संदर्भ में कह रहा है, इसको हम आगे देखने वाले हैं क्वेश्चन, और क्योंकि ये महत्वपूर्ण है तो पूछा हुआ क्वेश्चन है तो पता भी होना चाहिए, एक आपको आइडिया मिल जाएगा। बट प्यारे दोस्त, इसको हम आगे देखेंगे। अभी हम जो देखने वाले हैं वो है आपका चतुर्थ एंग्लो मैसूर वॉर, और इसके बाद मैसूर को दोस्तों क्या कर लिया जाएगा, विलय कर लिया जाएगा। इस पर हम बात करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं ये कौन सा हो गया, फोर्थ, चतुर्थ, ठीक है, Anglo, Anglo Mysore war, Mysore war कब हुआ है, तो आपका लिखा हुआ है 1799 में, ठीक है जी। कौन लड़ रहा है तो देखेंगे थर्ड थर्ड वार के बाद टीपू ने फ्रांसीसियों के साथ मित्रता को और बढ़ा दिया। दोस्तों फ्रांस और ब्रिटेन ध्यान रखेंगे, मैंने बताया ये क्या है, ये आपस में दुश्मन है, ठीक है, ये क्या है, कट्टर दुश्मन है। तो मित्रता को और ज़्यादा बढ़ा दिया, क्या इसको पसंद करेगा कौन, ब्रिटिशर्स? बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आप देखेंगे दोस्तों मैसूर में फ्रांस की सेना का स्वागत किया गया। फ्रांस की सेना आई तो उसका स्वागत किया गया किसके द्वारा, टीपू सुल्तान के द्वारा। जैकोबियन क्लब का मेंबर बन गया प्यारे दोस्तों, फ्रांस में इस्टेब्लिश किया गया था जैकोबियन क्लब, और जैकोबियन क्लब का मेंबर बन गया टीपू सुल्तान। और अपने आप को दोस्तों एक टाइटल भी कहा, अपने आप को वो टीपू नागरिक कहता था। टीपू नागरिक का मतलब है आपका फ्रांसीसी नागरिक की उपाधि भी दी, ठीक है जी। उसके बाद देखेंगे आप संज्ञा दी। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो दोस्तों श्रीरंगपट्टनम में उसने स्वतंत्रता का पौधा लगवाया, पौधा तब आप कह सकते हैं ट्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है, एक प्रकार का प्लांट लगवाया, ट्री या फिर प्लांट। अब बात आती है जी जो कि लास्ट जो वॉर होता है, इसको बोलते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर, ठीक है, यानी कि कई बार इसको दूसरा भी नाम है दोस्तों, इसको कह देते हैं कई बार श्रीरंगपट्टनम का युद्ध, द बैटल ऑफ श्रीरंगपट्टनम या वार ऑफ श्रीरंगपट्टनम के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, एक तरफ लड़ रहा था, देख सकते हैं आप, वेलेजली भी है, यानी कि जो, आ, ब्रिटिश इंडिया कंपनी की तरफ से वेलेजली है, और दूसरी और कौन है तो दोस्तों निज़ाम भी इस तरफ लड़ रहा है। निज़ाम कौन, हैदराबाद का निज़ाम, ठीक है। और ये लोग क्या होते हैं, ये लोग जीत जाते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे टीपू की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, टीपू की डेथ हो जाती है। तो देखिए आगे परिणाम क्या होगा, चलिए परिणाम आगे देखते हैं थोड़ा सा। परिणाम ये होता है कि वेलेजली ने मैसूर पर सहायक संधि थोप दी, ट्रीटी ऑफ अलायंस, क्या बोलते हैं इसको, ट्रीटी ऑफ सब्सिडियरी अलायंस। दोस्तों ट्रीटी ऑफ सब्सिडियरी अलायंस जिसको मैंने बताया था कि लॉर्ड डुप्ले इसको लेकर आया था, ठीक है, और मैंने ये बताया कि इसको सबसे ज़्यादा जो यूज किया है वो किसने किया है, वेलेजली ने। तो वेलेजली क्या करता है आपका, इसको ट्रीटी को क्या करता है, मतलब यहाँ पर परिणाम मतलब जब होता है इसको थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा टर्न पॉइंट थोड़ा सा देखने को मिलता है। वो क्या है एक्चुअली, अभी, अ, टीपू अभी लड़ रहा है, मरा नहीं है। तो देखेंगे आप वेलेजली ने मैसूर पर बोला कि भाई आप युद्ध के बीच में ही, जब युद्ध चल रहा था तो बोला कि आप संधि कर लीजिए, ट्रीटी ऑफ अलायंस, ठीक है, सब्सिडियरी अलायंस, सहायक संधि। और सहायक संधि का मतलब स्वीकार करने का मतलब ये होता है कि भाई अधिकांश शर्तें किसकी माननी पड़ेंगी, आपको अंग्रेजों की शर्तें माननी पड़ेंगी, यानी कि इसको टीपू सुल्तान को, ठीक है। बट प्यारे दोस्तों टीपू सुल्तान ने इसको रिजेक्ट कर दिया। तब मैसूर पर दोस्तों दो तरफ से अटैक किया गया। जरा देखेंगे ये दो तरफ से अटैक कहाँ से किया गया, इसको भी थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे हम। अटैक कहाँ से किया गया यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। चलिए एक तो मैंने बताया कि भाई यहाँ पर एक तो ट्रावनकोट हो गया, ठीक है, एक यहाँ पर ये यहाँ पर क्या है, ये आपका मैसूर स्टेट हो गया, और यहाँ पर देखेंगे ये वाला जो था, ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ पर जो अटैक किया गया, एक तो यहाँ पर मैं बता रहा था इनका सेंटर हुआ करता था बसीन, ठीक है, बसीन से अटैक किया गया एक तो बसीन से अटैक, और एक हैदराबाद ने भी, निज़ाम जो होता था हैदराबाद का निज़ाम, क्योंकि ये साथ दे रहा है, इस तरफ से अटैक किया गया, अर्थात मैसूर को घेर कर, यानी कि तो टीपू सुल्तान को घेर लिया, दो तरफ से अटैक किया। पूर्व की तरफ से कौन कर रहा है, तो आपका हैदराबाद का निज़ाम कर रहा है, और आप देखेंगे और ऊपर से तो अटैक कर रहा था नॉर्थ साइड से, तो देखेंगे वो अंग्रेज अटैक कर रहे थे, ठीक है। इस प्रकार टीपू को घेर कर मारा गया। और क्या होगा देख सकते हैं, ये आपका युद्ध का दृश्य दिखाया हुआ है। खैर यहाँ पर देखने का प्रयास करेंगे परिणाम क्या हुआ, इसका पहले परिणाम देख लेंगे फिर ऊपर देख लेंगे। देखो भाई इसका रिजल्ट क्या होगा, टीपू मारा जाएगा, ठीक है, और फिर से वाडियार वंश जो था दोस्तों उसको फिर से लिया, मतलब लेकर आ गए ये लोग। और वाडियार वंश का एक राजा था जिसका नाम है कृष्ण राज, ठीक है, तो केवल और केवल दो वर्ष का था वो, ठीक है, दो वर्षीय यानी कि एक बच्चा था, उसको शासक बना दिया जाता। और ये एक पपेट शासक होता है, कठपुतली शासक। और इस प्रकार मैसूर को दोस्तों क्या कर दिया गया, आपका विलय कर लिया गया, ठीक है। तो ये क्या है, एक पपेट शासक है। चलिए थोड़ी सी बातों को हम और देखना प्रयास करते हैं। यहाँ पर देखेंगे नोट करके कुछ बातें लिखे हुई हैं, यहाँ पर नोट करके देखेंगे। लॉर्ड वेललेसली दोस्तों नया गवर्नर बनकर आया था, जो कि साम्राज्यवादी नीति का समर्थक हुआ करता था। टीपू पर फ्रांस की मित्रता का आरोप लगा के युद्ध करता है ये, ठीक है। क्या करता है, टीपू से बोलता है कि भाई टीपू जो है वो किसका, फ्रांसीसियों का साथ दे रहा है, तो उस पर आरोप लगाता है, है ना। इस वजह से क्या करता है, वो युद्ध करता है। और परिणाम तो मैं बता ही चुका हूँ आपका। अब आप एक मिनट के लिए आप इस मैप को देखने का प्रयास करिए दोस्तों। सबसे पहले एक एरिया जो कि सबसे समृद्ध एरिया है भारत का, जिसका नाम है बंगाल, इसका क्या कर लिया गया है, अभी तक विलय कर लिया गया है। एक जो सबसे बड़ा जो हर्डल था अंग्रेजों के लिए, उसका नाम वो क्या था यहाँ पर, मैसूर स्टेट, इसका भी क्या कर लिया गया है, विलय कर लिया गया है, ठीक है जी। उसके बाद अभी मराठा है जो मेन पावर है, ठीक है। आप देखेंगे कि फिर ऊपर पंजाब और सिंध है, ठीक है जी, ये भी आपके मेन पावर्स हैं, इनको भी हम देखने वाले हैं मेन पावर्स को, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर अभी हम एक और थोड़ा सा देखते हैं, ये मैं सारी बातें बता चुका हूँ।
यहाँ पर देखेंगे ये है लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, ये कॉर्नवालिस है, एडवर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। और इस तरफ देखेंगे लॉर्ड वेलेजली। तो ये लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि के लिए जाना जाता है, इसको पॉपुलर बनाया था। कॉर्नवालिस आपको भारत पता ही है, भारत में पुलिस सुधार हो गया, भारत में प्रशासनिक सुधार हो गया, या फिर आप देखेंगे प्रशासनिक सेवाओं का जनक इनको ही माना जाता है, ठीक है। थाना सिस्टम जो आज अभी वर्तमान में आप देख रहे हैं, ठीक है, इनका उसका जनक माना जाता है भारत में इनको। अब बात आती है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है प्यारे दोस्तों, और ये क्वेश्चन इसको हम देखने का प्रयास करेंगे। मेंस का क्वेश्चन है, प्रश्न नंबर है, देखिए प्रश्न क्या है। मैंने अपने मित्र को शक्तिशाली बनाए बिना अपने शत्रुओं को पंगु बना दिया, अपने शत्रु को पंगु बना दिया। यानी कि मैंने अपना जो मित्र है, मित्र कौन है दोस्तों, आप देख सकते हैं, मैंने बोला हैदराबाद का निज़ाम और मराठा दोनों क्या हैं, ये मित्र हैं, इनको शक्तिशाली नहीं बनने दिया। और अपने दुश्मन, अर्थात दुश्मन कौन है दोस्तों, यहाँ पर जो दुश्मन किसकी बात हो रही है, तो मैसूर को पंगु बना दिया। कैसे, चलिए इसके बारे में आपको क्या है इंट्रोडक्शन, तो इसका फ्रेमवर्क देख लो क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर अगर आपका ये पेज मिलेगा तो आपको क्या करना है, इस प्रकार से पेज होता है। सबसे पहले दोस्तों आपको इंट्रो लिखना होता है, इंट्रो, ठीक है, दो से तीन आपका लाइन में आपका इंट्रो होना चाहिए, ठीक जी। उसके बाद आपका एम भी होगा, मेन बॉडी, मेन बॉडी के भी पार्ट वन हो सकता है, ठीक है। मान लीजिए पार्ट वन यहाँ आएगा, पार्ट वन में क्या होगा, मैंने बताया कि भाई आपको शक्तिशाली बनाए बिना, यानी कि किसको, अपने दोस्तों को शक्तिशाली भी नहीं बनने दिया। और दोस्तों मेन बॉडी पार्ट टू में क्या होगा, यानी कि किस प्रकार से दुश्मन को पंगु बना दिया, ये होगा। और निष्कर्ष में क्या होगा दोस्तों, जो आपका इसका एनालिसिस आप जो करेंगे तो क्या निकलेगा, एक निष्कर्ष। इस प्रकार से हमें क्या करना है, क्वेश्चन लिखना है। समझना पड़ेगा आपको कि सबसे पहले इंट्रो, इंट्रो का मतलब है ये कहाँ से लिया है, कथन क्या इसका अर्थ है, ठीक है जी, आ, ये स्टेटमेंट किस दौरान दिया गया, ये सारी बातें। उसके बाद मेन बॉडी पार्ट में क्या लिखना है मैं बता चुका हूँ पार्ट टू में, और फिर निष्कर्ष। चलिए इसको ही हम देखने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले क्या है, मेन बॉडी। सबसे पहले देखेंगे इंट्रोडक्शन। दोस्तों तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के पश्चात श्रीरंगपट्टनम की संधि होती है, ठीक है। इसके संदर्भ में ये कथन लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा दिया गया है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या है दिया है ये शब्द। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं टीपू सुल्तान के विरुद्ध दोस्तों कॉर्नवालिस की कूटनीतिक और सैन्य सफलता को दिखाता है। ये क्या करता है, जो कि आप देख सकते हैं, जो कि टीपू सुल्तान के विरुद्ध लॉर्ड कॉर्नवालिस की कूटनीतिक एवं सैनिक सफलता को दिखाता है। ये जो है, ठीक है ना, ये क्या दिखा रहा है, सैनिक सफलता को दिखा रहा है। चलिए आगे देखेंगे आप।
बंगाल की विजय, अब यहाँ से आपका मेन बॉडी स्टार्ट होता है, ठीक है। तो बंगाल की विजय के बाद क्या होता है, बंगाल एक बहुत समृद्ध एरिया था, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो बंगाल की विजय के बाद आप देख सकते हैं अंग्रेज मैसूर को उसके व्यापारिक महत्व के चलते क्या करना चाहते थे, जीतना चाहते थे, ठीक है। मैसूर मालाबार तट के पास में स्थित था, उसकी जो लोकेशन थी वो बहुत ही कूटनीतिक थी, वो बहुत ही स्ट्रेटजिक थी, व्यापारिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण थी। और तो और दोस्तों वो जो आपका मालाबार कोस्ट है दोस्तों, वो मसाले का उत्पादन का क्षेत्र था, ठीक है। तो उसको जीतना बहुत ही ज़्यादा जरूरी था। किंतु दोस्तों हैदर अली और टीपू सुल्तान के चलते, ठीक है, के विरोध के चलते अधिकार, इस पर अधिकार करने में वे लोग क्या रहते हैं, अंग्रेज विफल रहते हैं। तृतीय मैसूर युद्ध में दोस्तों कॉर्नवालिस के, ठीक है, कॉर्नवालिस के देख सकते हैं, ने कॉर्नवालिस ने निजाम और मराठों की सहायता से टीपू सुल्तान को पराजित किया और आपका श्रीरंगपट्टनम की संधि कर ली, ठीक है, ये हम बता चुके हैं। आगे देखेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हैं हैदर अली, ठीक है, हैदर अली का आप चेहरा देख सकते हैं, हैदर अली, ताकि आपको याद रहे, बहुत ही अच्छे से लोग लड़े हैं, अंग्रेज़ों का सामना किए हैं, हैदर अली हो गए ये, ठीक है। इस तरफ देखेंगे टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान, खैर आगे देखेंगे। तो इस प्रकार दोस्तों हमने देखा किस प्रकार से पूरा का पूरा आपका <clears throat> मैंने आपको बताया। अभी तक हम क्या कर चुके हैं, एक बार मैं यहाँ पर रिकॉल करा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा आसान रहे। दोस्तों मैं आपको बता रहा था ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट ऑफ इंडिया, चलिए थोड़ा इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ, यहाँ पर देखने का प्रयास करेंगे। दोस्तों हम पढ़ रहे थे British conquest, British conquest of India, अंग्रेजों ने भारत को कैसे जीता। तो दोस्तों दो प्रकार की <clears throat> यहाँ पर जो है दो प्रकार से ये क्या करते हैं, सबसे पहले ये आपका यूरोपियन पावर्स को क्या करते हैं, हटाते हैं एक एक करके। इसके बाद वो रीजनल स्टेट्स को हटाते हैं, क्लियर। तो ये बात मैंने बताया था। यूरोपियन पावर्स में मैंने बताया पुर्तगाली, डच, डेनिश, ठीक है, फ्रांसीसी, इनको एक एक करके भगाते हैं। और <clears throat> रीजनल पावर्स में आपको मैंने बताया कि भाई पहले बंगाल हो गया, हम पढ़ चुके हैं, मैसूर हो गया, हम पढ़ चुके हैं। अगले इसमें क्या देखने वाले हैं हम, पंजाब देखेंगे, ठीक है। फिर क्या देखने वाले हैं हम, सिंध देखेंगे, इसको देखेंगे, क्लियर बात है। उसके बाद जो सबसे बड़ा जो आपका टॉपिक मिलेगा तो वो आपका देखेंगे एक मराठा पावर, ठीक है, क्या है, मराठा एम्पायर, मराठा, तो मराठा एम्पायर देखेंगे। तो चलिए मुझे लग रहा है कि भाई <clears throat> यहाँ तक हम समझ चुके हैं। नेक्स्ट क्लास में देखने वाले हैं हम पंजाब राज्य के साथ रणजीत सिंह के साथ मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास।